हेलो दोस्तों, welcome to electronic study YouTube channel. आप सभी को नमस्कार। आज के अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके बीटीसी या डीएलएड 2nd सेमेस्टर से। यह है विज्ञान आपका सुपरफास्ट बुलेट रिवीजन के तहत आज हम बात करेंगे वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस और आंसर्स को लेकर के। लास्ट तक वीडियो के आप बने रहिएगा। यहाँ पर सुपरफास्ट बुलेट रिवीजन के तहत विज्ञान में हम देखेंगे जो पहला सवाल आपका यहाँ पर पूछा है कि कार्य किसे कहते हैं, इसकी इकाई लिखिए। डीएलएड 2019 में सेकेंड टाइम में आपका यह सवाल पूछा गया। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, कहते हैं कि कार्य जो होता है किसी वस्तु पर बल लगाकर बल की दिशा में अगर विस्थापन हो रहा है तो वहाँ पर हम बोलेंगे कि कार्य हो रहा है। कार्य जो है एक अदिश राशि है, इसका जो एसआई मात्रक है जूल है। वहीं अगर मैं सीजीएस मात्रक को लेकर के बात करूं तो वो अर्ग होता है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जब आप W is equal to बात करते हो तो W is equal to F into S या F into D लिख देते हैं। मतलब किसी भी वस्तु पर हमने बल लगाया और बल लगाने के बाद अगर वो अपने पहले की स्थिति से तनिक भी डिस्प्लेस कर रही है, खिसक रही है, उसका अगर वहाँ से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो हम कह देंगे कि वहाँ पर कार्य किया गया है। अगर आप इतना लिखते हैं तो आपको एक मार्क्स जो है वो यहाँ से मिलेंगे। दूसरा सवाल आपका एक नेक्स्ट है, इसमें विटामिन डी का रासायनिक नाम लिखिए। केवल विटामिन डी का रासायनिक नाम आपसे पूछा है और उसके आगे ये कह रहे हैं कि इसकी कमी से शरीर में कौन से रोग होते हैं। जो विटामिन डी है उसका जो रासायनिक नाम है वो है कैल्सीफेरॉल। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कैल्सीफेरॉल। और वहीं अगर मैं बात करूँ इसकी कमी से होने वाले रोग को लेकर के तो वो होता है रिकेट्स, जिसे हम सूखा रोग बोलते हैं। ये सूख रोग नहीं है, ये सूखा रोग लिखा हुआ है, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करूँ दो तरीके की और चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक तो आपका रिकेट्स जो है जो बच्चों में देखने को मिलता है, वहीं अगर महिलाओं और पुरुषों को लेकर के आप बात करते हो या फिर वयस्कों में अगर आप बात करते हो तो ऑस्टियोमलेशिया या फिर ऑस्टियोपोरोसिस, ये दोनों रोग भी विटामिन डी की कमी से ही देखने को मिलते हैं। तो इसे भी आप यहाँ पर मेंशन ज़रूर करिएगा। आगे है, घड़ी में चाबी भरने पर स्प्रिंग में ऊर्जा जो है किस रूप में एकत्रित हो जाती है। अगर स्प्रिंग में ऊर्जा को हम स्टोर करने को लेकर के बात करें तो वो मैकेनिकल एनर्जी के रूप में यानी यांत्रिक ऊर्जा के रूप में स्टोर हो जाती है। तो यहाँ से आपका आंसर यांत्रिक ऊर्जा निकल करके आएगा। बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र पूछा है और इसका उपयोग पूछा है। तो अगर हम बेकिंग सोडा को लेकर के बात करें तो इसका रासायनिक सूत्र होता है सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि NaHCO3। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे NaHCO3 जिसे हम सोडियम बाइकार्बोनेट या मीठा सोडा के नाम से जानते हैं। वहीं अगर मैं इसके उपयोग को लेकर के बात करूँ तो ब्रेड के निर्माण में है, पेय पदार्थ के निर्माण में, भोजन आदि बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है या फिर बेकिंग सोडा का प्रयोग किया जाता है।
सत्रह नंबर सवाल आपका वेरी शॉर्ट में आपसे पूछा है कि कशेरुकी प्राणियों के उत्सर्जी अंगों का नाम लिखिए। उत्सर्जी अंग जहाँ से आप मल मूत्र को लेकर के बात करते हो, यूरिन को लेकर के बात करते हो, या ऐसे में जो मल को लेकर के बात करते हो, जहाँ से उनका एक्सक्रीशन हो रहा होता है, जहाँ से उनका उत्सर्जन हो रहा होता है। तो इन्होंने उत्सर्जी अंगों में यहाँ पर त्वचा है, वृक्क है, यकृत है, फेफड़े हैं, आंत है, हृदय है, इसको इसमें शामिल किया है। ये सारे क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, पूरी संभावना है इनके फिर से यहाँ पर पूछे जाने की। जल में घुलनशील विटामिन और वसा में घुलनशील विटामिन के नाम पूछे हैं आपसे। तो जो वाटर सॉल्यूबल विटामिन होते हैं वो विटामिन बी और सी होता है। वहीं जब आप वसा में घुलनशील विटामिन की बात करते हो तो वो ए डी ई के भी होता है। आपको अगर थोड़ा सा ट्रिक को लेकर के मैं याद दिलाऊं या ट्रिक से जो आप याद कर सकते हो, वसा में जो घुलनशील होते हैं उन्हें आप कीड़ा से याद रखिएगा, के ई डी ए, ठीक है, कीड़ा से याद रखिएगा vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए, ये वसा में घुलनशील होते हैं, यानी कि फैट सॉल्यूबल विटामिन होते हैं। वहीं इसके अलावा जो विटामिन बी और विटामिन सी बचता है वो आपका वाटर सॉल्यूबल होता है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कितने आवर्त और कितने वर्ग हैं? तो अगर मैं संशोधित आवर्त सारणी को लेकर के बात करूं तो सात आवर्त देखने को मिलेंगे और नौ वर्ग, वर्ग को ही समूह भी कहते हैं। ये मेंडलीफ की आवर्त सारणी की बात हो गई। किसी एक कीटनाशक पदार्थ का नाम बताइए। कीटनाशक पदार्थ में डीडीटी है, डाइक्लोरो डाइफिलाइन ट्राइक्लोरोइथेन करके आप बोल देते हो, डीडीटी, बीएचसी है, मैलाथीन है, ये सारे के सारे आपके कीटनाशक के रूप में देखने को मिलते हैं। अन्य में इन्होंने फास फामिडोन करके लिखा हुआ है, लेंडन करके है आपका जो है, इसमें फ्लोरोपायरीफोस करके लिखा हुआ है और मैलेथियान करके लिखा है। ये सारे के सारे आपके कीटनाशक पदार्थ के रूप में ही देखने को मिलेंगे। इन्होंने किसी एक कीटनाशक का नाम बोला है और यहाँ पर कई सारे कीटनाशक जो है पदार्थों के नाम हमने आपको बता दिए। कास्टिक सोडा और खाने वाले सोडे का रासायनिक सूत्र लिखिए तो, तो कास्टिक सोडा का जो रासायनिक सूत्र है वो है आपका N H, N A O H यानी कि sodium hydroxide, N A plus plus O H minus करके आप इसे करते हो। वहीं जब आप खाने के सोडे को लेकर के बात करते हो, जो मीठा सोडा होता है, अभी थोड़ी देर पहले ही हम इसके बारे में बात कर चुके हैं, वो होता है सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि N A H C O three. एक और सवाल की तरफ चलते हैं। मैरास्मस रोग किसकी कमी के कारण होता है? जो मैरास्मस रोग है वो प्रोटीन की कमी से होता है। लिखा है माँ का दूध ना पीना या भोजन में पोषक तत्वों की कमी के कारण इस प्रकार का रोग छोटे बच्चों में देखने को मिलता है। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे कहते हैं ना, जो गाढ़ा पीला दूध होता है माँ का, वो कितना इंपॉर्टेंट होता है, और ऐसे में अगर वो दूध नहीं मिलता है तो ये मैरास्मस रोग जो है वो बच्चों में देखने को मिलता है। डीएलएड 2019 के प्रथम पेपर में आपका ये पूछा गया था, प्रथम बार वाले में। यांत्रिक ऊर्जा कितने प्रकार की होती है? तो यहाँ पर मैकेनिकल एनर्जी को इन्होंने डिवाइड किया है। एक गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक एनर्जी होती है। लिखा है किसी वस्तु में उसकी मोशन या गति के कारण जो ऊर्जा देखने को मिलती है उसे हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। वहीं अगर हम पोटेंशियल एनर्जी यानी कि स्थितिज ऊर्जा को लेकर के बात करें तो किसी वस्तु में उसकी विशेष स्थिति अथवा विकृत अवस्था के कारण स्थिति परिवर्तन कह लो आप, या उसकी स्थिति के कारण जो ऊर्जा देखने को मिलती है उसे हम स्थितिज ऊर्जा कह देते हैं। आपका half M V square K is equal to आप बोल देते हो गतिज ऊर्जा में, और ऐसे ही जब आप पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हो तो P E is equal to आप लिख देते हो एम जी एच। क्या लिखते हो? ये है आपका kinetic energy, K E is equal to आपने लिख दिया हाफ एम वी स्क्वायर करके लिख दिया, ठीक है। वहीं अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी का जो फार्मूला लिखना है वो होता है एम जी एच। एम उसका द्रव्यमान है, जी ग्रेविटेशनल, ग्रेविटेशन की वैल्यू, और एच जो है वो हाइट को डिनोट करता है। एक और सवाल की तरफ चलते हैं, फसल चक्र किसे कहते हैं? ये क्रॉप रोटेशन को लेकर के पूछा है यहाँ पर, तो फसल चक्र से तात्पर्य एक निश्चित अवधि में किसी निश्चित क्षेत्र में फसलों को इस क्रम में उत्पादित करना कि कृषि की उर्वरा जो शक्ति है वो कम से कम उसका ह्रास हो। अगर हम किसी एक खेत पर बार-बार उसी फसल को, मान लीजिए धान है और धान की आप बुवाई करते जा रहे हो करते जा रहे हो, अगर आप चेंज नहीं करते हो तो ऐसे में जो फर्टिलाइजेशन या फर्टिलिटी की अगर आप बात करो, यानी उर्वरता को लेकर के अगर आप ज़मीन की बात करते हो तो वो ख़त्म हो जाती है। उर्वरता को बनाए रखने के लिए ही हम फसल चक्र को अपनाते हैं, यानी कि धान के बाद गेहूं, गेहूं के बाद और बाकी फसलें, यानी कि रबी के बाद खरीफ, खरीफ के बाद जायद, इस तरीके का जो मौसम है या जो फसल का मौसम है वो हम अपनाते हैं या हमें देखने को मिलता है। दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों तक, आप जहाँ कहीं भी एक्टिव रहते हो, व्हाट्सएप वगैरह को अगर आप ले, ले, लेकर के बात करते हो, आपका फेसबुक हो गया, टेलीग्राम चैनल हो गया, जहाँ कहीं भी आप एक्टिव रहते हो वहाँ पर भी आप शेयर ज़रूर करें। अगर आप नए हैं तो चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, रेड बेल आइकन के साथ में ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट ज़रूर करिएगा, जिससे कि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और मिलती रहे। आकाशगंगा आपसे पूछा है क्या होता है? आकाशगंगा जो है वो असंख्य तारों का विशाल पुंज है जिसमें अधिकांश तारे आंखों द्वारा दिखाई नहीं देते हैं। यूनानी भाषा में इसे हम गैलेक्सी बोलते हैं। क्या कह देते हो आप? गैलेक्सी, जहां पर असंख्य तारों का विशाल पुंज आपको जो है वो देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये थे आपके जो वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस को आप लेकर के बात करते हो। अब हम चलते हैं लघुत्तरीय सवालों की तरफ। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, सबसे पहले पूछा है माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा ग्रह क्यों कहा जाता है? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो लिखा है माइटोकॉन्ड्रिया खोज उन्नीस सौ में अल्टमान नामक वैज्ञानिक ने की थी। कहते हैं कि कोशिका द्रव्य में छोटे-छोटे कणों, गोलों या छड़ों के रूप में ये पाए जाते हैं। आगे कहते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो कार्बोहाइड्रेट और वसा के ऑक्सीकरण में ऊर्जा उत्पत्ति का केंद्र होता है या एटीपी के रूप में ऊर्जा प्रदान करता है। कोशिका को जैविक कार्यों के लिए आवश्यक ऊर्जा माइटोकॉन्ड्रिया से ही प्राप्त होता है और इसीलिए हम माइटोकॉन्ड्रिया को यहाँ पर पावर हाउस ऑफ सेल क्या कह देते हो आप? पावर हाउस ऑफ सेल ऐसे में यानी कि कोशिका का ऊर्जा ग्रह कह देते हैं। आशा उम्मीद है कि ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा।
आगे एक सवाल है, भास्मिक ऑक्साइड किसे कहते हैं? तो धातुओं और ऑक्सीजन के संयोग से भास्मिक ऑक्साइड बनते हैं। जैसे यहाँ पर आपका इक्वेशन लिखा हुआ है two M G plus O two, ये क्या हो जाएगा टू एम जी ओ। आपको जितने आपके परमाणु हैं, जो तत्व हैं, उनकी संख्या कितनी है, चाहे आप लेफ्ट में मैग्नीशियम के दो आपको देखने के मिल रहे मिल रहे होंगे तो राइट में भी आपको मैग्नीशियम के दो मिलेंगे। ऑक्सीजन यहाँ पर आपका दो है तो यहाँ भी ऑक्सीजन का दो आपको देखने को मिलेगा। ऐसे ही अगर हम बात करें M G O plus O two तो एम जी ओ एच का होल ट्वाइस, यानी कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आपको देखने को मिलेगा। और जो पानी में घुल करके क्षार बनाते हैं यानी कि बेस बनाते हैं। आशा उम्मीद है कि ये सवाल भी आप बहुत अच्छी तरीके से समझे होंगे। दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। इसका एक नेक्स्ट पार्ट आपको जल्दी ही मिलेगा जिसमें हम बाकी के शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस को लेकर के बात करेंगे। डीएलएड के बाकी सब्जेक्ट्स के जो बुलेट रिवीजन के आपके Videos हैं वो भी जल्दी ही आएंगे सेकंड सेमेस्टर को लेकर के। मिलते हैं आपसे जल्दी ही एक और वीडियो के साथ में। Thanks for watching.